वल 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 बॉलिवुट के परदे पर कभी सूपर हिट जोड़ी हुआ करती थी नीलम कुछारी और गोविंदा की कभी नीलम कुछारी और गोविंदा ने इसकदर राज किया था बड़े परदे पर कि लोग उनकी मुहबत की कहानी अपने जबान पर याद कर चुके थे नबे के दशक में नीलम कुछारी और गोविंदा की फिल्मों ने हर किसी कोंकत बिवाना बना दिया था एक नहीं दो नहीं कई फिल्में इन्होंने साथ की थी आज वो नीलम और गोविंदा वो नज़र नहीं आते हैं साथ क्यों ये साथ सुन शेर नहीं करते हैं क्यों रियल लाइफ में एक दूसरे का सामना करने से भी बच्चते हैं क्यों आखेर नीलम गुविंदा का नाम भी अपने जुबान पर लाना पसंद नहीं करती है उनकी दोस्ती उनकी मुहबबत की कहानी जो रियल लाइफ में भी काफी मशूर हो गई थी कैसे उनके रिष्टे में मेठास के बजाए करवाहत घोल गई हमेशा हमेशा के लिए आज हम बात करेंगे हमारे इस खास प्रोग्राम में इसी बारे में नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्ट डराइन लाइफ मैं आप सब के विश्ट्रिप्ती ले कर आई हूँ ये स्पेशल रिपोजS गोविन्दा की लब स्टोडी आपनी भाई look सुनीता के साथ तो काफी मश्यूर सुनीतो और गोविन्दा ने एक नहीं दो बार नहीं तीन तीन बार शादी की है एक दूस्ट्रे के साथ को गो मा के कहने के अनुसार गोविन्दा ने सुनीता से शादी कर ले थी। लेकिन जब उनकी बेटी तीना यानी नहमदा खजन हुआ तो लोगों के बीच जिस सच सामने आगया कि गोविन्दा शादी शोदा है। बड़ा असर पड़ा फिर गोविंदा ने कैसे नीलम कुठारी के साथ अपने अफैर्स को भूल कर पतनी के साथ ये अपने रिष्टे आगे बढ़ाएं ये भी सब को पता नहीं है क्योंकि गोविंदा ने खुद बताया नीलम कुठारी जो उनकी पहली मुहबबत थी जिन पर वो जान चरका करते थे उन्हें छोड़ना उनकी लिए आसान नहीं था उन्होंने नीलम के साथ अपने रिष्टे अपनी मर्जी से नहीं तोड़ने थे नीलम कुठारी के साथ गोविंदा को रिष्टा तोड़ना पड़ा ये मर्जी नहीं बलकि मजबूरी थे उनकी और इस मजबूरी के पीशे कौन था वो शक्स क्या उनकी पतनी थी या फिर क की जहन में सवाल तमाम होगे तो आपको हम टाइम विस्ट किये बिना जादा इंतसार नहीं कराएंगे और रिपोर्ट में बताएंगे किस वजह से तूटे थे गोविंदा और नीलम के रिष्टे किस वजह से इनकी मुहबत की कहानी हमीशा हमीशा के लिए रह गई अधूरी देखिए यह स्पेशल रिपोर्ट बॉलिवुड इंडिस्ट्री की पेहद खूबसूरत आक्रिसेज में से एक रही नीलम कुठारी जब परदे पर नजर आती नब्बे के दर्शक में उन्होंने कई ऐसे आक्र्स के साथ फिल्मों में काम कर लोगों का दिल जीता जिसमें उनके अंदाज बहुत अनोखे रहें खेर यहां आपको बता दे आज नीलम कुठारी की बात हमें से लिए कर रहे हैं क्योंकि बॉलिवुड के शांदार आक्टर्स में से एक रहें गोविंदा का आज जन दिन है और गोविंदा के साथ नीलम के नाम किस तरह जुड़े थे या आज किसी को बताने की जरूर नहीं इस बात में कोई शक नहीं कि नीलम और गोविंदा के अफैर के जर्चे बॉलिवुड की गलियों में खूब एक समय गुंजा करते थे लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि गोविंदा ने नीलम को छोड़ एक दूसरी महिला से शादी क करने का फैसला लिया सुनीता से शादी का फैसला उन्होंने क्यों लिया सवाल बड़े थे इसका जवाब आज हम आपको देना चाहेंगे जी हाँ गोविंदा ने खुद ही ये राज खोले थे कि नीलम से शादी करना वो चाहते थे उनसे वो प्यार भी करते थे क्योंकि फि सुनिता से अपनी सगाई तक तोड़ने वाले गुविंदा ने नीलम को छोड़ दिया था क्यूं कारण यह है कि गुविंदा की माँ चाहती थी कि वो डारेक्टर आनन सिंग की साली यानि कि सुनिता जोंकी वर्तमान में वाइफ हैं उनसे शादी करे गुविंदा ने अपनी मा की बात सुनी और अपनी मा के साथ काम अपनी मा के लिये नीलम को छोड़ सुनिता से शादी कर ली थी मा की कहने पर मार्च 1987 में सुनिता से गुविंदा ने शादी की थी अपनी शादी के बात सबसे उन्होंने छोपाई थी ताकि उनकी करियर पर इसका प्रभाव ना निकी नर्मदा का जन्म हुआ था नब्वे के दशक में मैगजिन को दिए इंटर्विव में उन्होंने ये कहा कि शादी के बाद भी नीलम को वो नहीं भूले थे नीलम के साथ उन्होंने फिल्मे की और नीलम सिर्फ उनके साथ स्क्रिन शेर करें वही वो चाहते थे लेकिन वो प्यार उनकी पहली थी और हमेशा रहेंगी ये उन्होंने कहा था वो गुविंदा और नीलम कोठारी की कहानी क्यों रह गई हमेशा हमेशा के लिए अधूरी क्यों नीलं, कुठारी और गुविंदा ने अपनी मुहब्बत के पन्नों में हमेशा के लिए साथ लिखने की चाह को अपने दिल में दबा करतो रखा लेकिन हमेशा के लिए अपने इस क्वाहिश को मार डाला आपने जाना वो कोई और नहीं गुविंदा की अपनी मा थी, जिसकी वजह से गुविंदा ने नीलं को प्यार में धोखा दे दिया, नीलं को सिर्फ और सिर्फ आसो दिये सारे सपने नीलम ने जो सजाए उस सपनों पर गोविंदा ने पानी फेर कर सुनीता को अपनी जिन्दगी में हमीशा के लिए जगा दे दी ये बात अलग है कि नीलम ने बाद में जिस तरह से समिर सुनी के साथ शादी कर अपनी जिन्दगी में एक खुशाली बचोरी है गोविंदा को भी सुनीता से बेपना प्यार मिला है और इसलिए उन्होंने तीन तीन बार अपनी पत्नी से ही शादी की है ये बात अलग है कि सुनीता हमेशा अपने हस्बिन को लेकर फुल सपोर्टीव रही है लेकिन गोविंदा के इसे तरह से मजाकिया और फ़नी फ्लर्टी नेचर के वज़े से सुनीता कई बार इंसिक्योर भी रही है नीलं कुठारी के बार रानी मुखरजी के साथ भी गोविंदा के नाम खुब जुड़े थे जिसके बार सुनीता काफी नाराज रहे थी देखते ही देखते गोविंदा ने अपनी पत्नी के साथ लोयल रहने के लिए उन एक्ट्रोस के साथ काम करना ही छोड़ दिया और सदा के लिए सिर्फ पुर सिर्फ अपने दिल में नीलं कुठारी को रखा बाकी actresses के साथ फल्मे परदे पर नसराई गोविन्दा ने अपनी wifey के साथ अपने relation को सबसे ज़ादा priority दी इसलिए आज उनकी married life सबसे successful life के तौर पर जाने जाती है खेर इस खास report में इतना ही बाकी असे ही B-Town से जुड़ी तमाम बड़ी updates के साथ बने रहने के लिए आप हमारी चानल नेश्ट नाइन लाइफ को subscribe करना बिलकुल ना बोले till then bye bye and take care